भारत के विभिन्न राज्यों के बीच सांस्कृतिक संबंध मजबूत करने के उद्देश्य से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा एक भारत श्रेष्ठ भारत के विचार की अवधारणा की संरचना की गई थी। पूर्वोत्तर राज्यों और शेष भारत के युवाओं के बीच लोगों को जोड़ने और सांस्कृतिक एकता बनाने को लेकर युवा संगम का आगाज किया जा रहा है। जयपुर के मालवीय राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान को शिक्षा मंत्रालय की ओर से एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम के तहत युवा संगम द्वितीय चरण के लिए नोडल संस्थान के रूप में चयनित किया गया है। युवा संगम के दौरान राजस्थान के 45 युवा प्रतिनिधियों का दल उड़ीसा की यात्रा की शुरुआत करेगा।
युवा संगम की जो प्रोग्राम है उसमें करीब करीब 45 लड़के और लड़कियां उड़ीसा से राजस्थान आएंगे और राजस्थान से उड़ीसा परिभ्रमण करेंगे। इसका जो मेन इंटेंशन है कि जो बच्चे हमारी गांव की, जिनको एक्चुअली शहर के बारे में ज़्यादा पता नहीं होता और दूसरे राज्य की जो कल्चरल एक्टिविटी है उसके बारे में एक्सपोजर नहीं होता है, तो द मेन इंटेंशन कि एक्चुअली उन बच्चे को बाकी स्टेट की कल्चरल एक्टिविटी बारे में एक्सपोजर देने के लिए ये प्रोग्राम शुरू किया गया था। एंड हम लोग actually we are very happy कि जो बच्चे उड़ीसा से राजस्थान आएंगे उनको कंप्लीट राजस्थान की कल्चरल एक्टिविटी के बारे में एक्सपोज किया जाएगा और उस तरह उम्मीद करते हैं कि जो बच्चे हमारा उड़ीसा जाएंगे उड़ीसा की भी जो कल्चरल एक्टिविटी को शेयर किया जाएगा।